तो ये आपको गुरुजनों में कई बार ऐसी ऐसी विरोधाभास वाले ऐसे व्यवहार आपको दिखाई देंगे, लेकिन यहाँ पर जो दत्तात्रेय का जो रूप अभी आया है, परशुराम जी आए, परशुराम जी संवर्त की बातें सुनकर क्या है और दत्तात्रेय को देख रहे हैं और दत्तात्रेय यहाँ पर एकदम ऐसा रूप बनाए हैं। यहाँ तो वो साधु महात्मा बोले, अरे चलो दत्तात्रेय का दर्शन करो। अंदर आते तो देखते दत्तात्रेय इस औरत के साथ बैठे हुए हैं और आंखें लाल लाल हैं, जैसे खूब शराब पी हो, और देखे आजू बाजू शराब की, शराब मदिरा रखी हुई है। आगे कहते हैं इतने सुंदर दिख रहे हैं, इतने यू मतलब सुंदर दिख रहे हैं, ऐसे अवधूत वाला स्वरूप इस समय नहीं है। तो कह रहे अब ये थोड़ा देर के लिए देखे, फिर ये थोड़े से कंफ्यूज हो गए। कह रहे हैं कि मदिरा मद संरक्त घूर्ण नेत्रा मुजातया, उनके जो नेत्र थे एकदम मदिरा से लाल हो गए थे, मदिरा पान से लाल हो चुके थे। आलिंगित पुरो भाग्य नस्त्यम अस्तमेरय कुंभकम, और उन एक स्त्री के साथ वो घिरे हुए थे और कहते हैं इस महात्मा मुनि का के साथ जितने लोग घिरे हुए थे वो तो बड़े अजीब से लग रहे थे, लेकिन कह रहे ये कार्य जो ये अभी कर रहे थे ऐसे तो बड़ा समझ में नहीं आ रहा था ये कर क्या रहे हैं। यति वेश धर्म मिश्र लालिंगम शंकितो अभिवित, कि एक तरफ तो ये यति लग रहे थे, यति यानी सिद्ध पुरुष लग रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ जब ये स्त्रियां इनको घेरे हुई हैं तो मुझे लग रहा है कि ये पता नहीं क्या है, ये सच में शराबी हैं। एक तरफ यति दिख रहे हैं, एक तरफ ये शराबी लग रहे हैं, माधविक शराबी लग रहे हैं। और होना हो, परशुराम कहते हैं किमेतत् अद्भुतम वृतम मुनेरस्य महात्मनः, ये जो दत्तात्रेय हैं मेरे जैसे व्यक्तियों के लिए बड़े कठिन है इनको समझ पाना। महात्माओं की गति जो है अत्यंत अचिंत्य वृत्तों वाली है। तो संसारी लोग कई बार जाते हैं ना, महात्मा को समझ नहीं पाते, क्योंकि वो अपने चश्मे से, अपने लेंस से महात्मा को देखते हैं। और महात्मा लोग भी कभी कभी मजे लेते हैं, आया एक संसारी, चलो मजे लो <laughs> वो जानबूझ के ऐसा एक्टिंग करते हैं। तो यहाँ पर वही दृष्टि है। तो परशुराम जी कह रहे हैं अरे अचिंत्य है, अचिंत्य है, किम एतत् अद्भुतम, ये तो बड़ा अद्भुत है। एक तरफ तो ये यति लगते हैं, बड़े सिद्ध लगते हैं, दूसरा ये क्या कर रहे हैं। और वितम मुरेस मुनिरस्य महात्मनः, कहीं पर तो कह रहे हैं, कहीं पर तो बाहर से भली लगने वाली, कहीं अंदर से सर्वथा सुभग अंदर सुंदर अचिंत्य वृत्ति को धारने वाले योगी लोग होते हैं, परंतु महात्मा संवर्त मुझे, फिर ये परशुराम सोच रहे हैं कि नहीं, मुझे कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, महात्मा संवर्त मुझे ऐसी व्यर्थ की बातों के लिए नहीं भेजेंगे। और ये जो जो मुझे लेके आया ये व्यक्ति, कह रहे हैं कि ये भी तो अहो महात्मनम लोके नातिर अत्यंत चित्रिता क्वचित क्वचित वाय समीचीनाम क्वचित अंतर सौभगा अचिंत वृत्तयो लोके योगी न खलु मादृशम न यह संसारम न संव्रतो मह्य मह्यमादिश्यति क्वचित द्वारेष्यपि एष महाशांता संश्रेत प्राकृतम कथम। कहते हैं कि परशुराम सोच में पड़ गए और कहने लगे अच्छा मुझे कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, संवर्त मुनि अगर मुझे यहाँ भेजेंगे तो ऐसे ही नहीं भेजेंगे, मेरा समय व्यर्थ करने के लिए नहीं भेजेंगे। संवर्त मुनि ने कितनी अच्छी अच्छी बातें करी थी, और द्वार पर भी ये जो महात्मा मुझे लेकर के आए ये भी तो इतने शांत लग रहे हैं, तो मुझे अगर देखना ही है तो मुझे उन सब बातों को देखना चाहिए, फिर दत्तात्रेय महाराज को जज करना चाहिए। तो ये जैसे दिख रहे हैं ये वैसे नहीं है। और इनके आसपास कौन बैठे हैं? अरे इनके आसपास तो सारे सात्विक श्रेष्ठ महानुभाव बैठे हुए हैं, तो मुझे इन श्रेष्ठ महानुभाव का दर्शन कर लेना चाहिए। द्वार पे बैठे जिन जो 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 मुझे लेकर के आए महात्मा, वो भी बड़े सात्विक थे। संवर्त ऋषि मुझे ऐसे भेजेंगे नहीं, इसलिए चाहे जैसा भी हो, ये जो दत्त दत्तात्रेय भगवान कर रहे हैं ये ये शायद मुझे मोह में डालने वाली बात है। इन साधुओं की गति कोई नहीं जान सकता, बाहर से दिखते कुछ और है, अंदर से होते कुछ और है। कभी कभी तो ये संवर्त जैसे हो जाते हैं, बाहर से एकदम खराब दिखाई दे रहे हैं लेकिन अंदर से शुद्ध। अभी इस समय बाहर से बड़े अच्छे राजा के जैसे दिखाई दे रहे हैं, फिर भी अंदर से ये शुद्ध। कोई एक ऐसे बाहर से अशुद्ध दिख रहा है फिर भी अंदर से शुद्ध, लेकिन ये राजा की तरह बड़े सजे धजे लग रहे हैं लेकिन फिर भी अंदर से ये शुद्ध हैं। तो मुझे केवल उस सत्य का ध्यान करना चाहिए, यही मेरे गुरु हैं, ये सनातन गुरु जो सत्य हैं और ये असत से दूर हैं, मुझे इनका ध्यान करना चाहिए। और ये जो मैं अभी देख रहा हूं, मैं समझ गया हूं, ये सब मेरे मन के भ्रम हैं। इस प्रकार से परशुर परशुराम जी वहां पर अब शांत हो गए, नहीं तो एक मिनट में भाग जाते। नॉर्मल आदमी होता तो ये क्या है, किसके पास भेज दिया। बट परशुराम जी समझ गए, उन्होंने सब देखा, लोगों को देखा, समझा, बोले नहीं, यही मेरे सनातन गुरु हैं, यही मेरे भगवान है, अब मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा, मैं भ्रमित नहीं हूँ।